Hello students, welcome back to our channel, Hope Educational Portal. Today we are going to start a moral story for kids.
शाम का समय था, एक बालक अपने बगीचे में गेंद से खेल रहा था। तभी उसकी गेंद बगीचे में लगे एक पेड़ की शाखाओं में फंस गई। बालक एक लकड़ी के सहारे उसे उतारने लगा। तभी उसकी मां बोली,
पौधे अब सो चुके हैं, गेंद सुबह उतारना।
बालक सोचने लगा, यदि पौधे सोते जागते हैं तो क्या उनमें प्राण भी हैं? क्या वे भी भोजन पानी ग्रहण करते हैं? क्या उन्हें भी हमारी तरह संगीत भाता है? क्या रिमझिम रिमझिम बारिश होने पर उनका भी मन प्रसन्न होता है? क्या किसी टहनी के टूटने या काटे जाने पर वे दुखी भी होते हैं? क्या पेड़ पौधे मनुष्यों की तरह आपस में संवाद करते हैं? बड़ा होने पर इसी बालक ने पेड़ पौधों का गहन अध्ययन किया और पूरी दुनिया को यह जानकारी दी कि पेड़ पौधे भी मनुष्य की तरह हैं। वे भी जन्म लेते हैं, सांस लेते हैं, भोजन ग्रहण करते हैं, बूढ़े होते हैं और मरते भी हैं। मनुष्य की तरह वे भी सुख दुख महसूस करते हैं। इस प्रकार की जानकारियां प्राप्त करके पूरी दुनिया ने दांतों तले उंगली दबा ली। वह बालक था जगदीश चंद्र बसु। जगदीश चंद्र बसु का जन्म 30 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को मेमन सिंह नामक स्थान पर हुआ था। वर्तमान में यह स्थान बांग्लादेश में है। किसानों और मछुआरों के बच्चों के साथ वह भी गांव की पाठशाला में पढ़ते थे। बचपन में उनके साथी जो कृषक परिवारों से थे, उन्हें पेड़ पौधों के बारे में बताते थे। इससे इनकी रुचि पेड़ पौधों में और ज्यादा बढ़ गई। तेरह वर्ष की अल्पायु में जगदीश चंद्र का दाखिला कलकत्ता, वर्तमान कोलकाता के सेंट जेवियर्स कॉलेज में करवाया गया। इसके बाद वे विज्ञान की उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड चले गए। वहां इन्हें कुछ वैज्ञानिकों के साथ कार्य करने का अवसर प्राप्त हुआ। उनके साथ कार्य करने से इनकी उमंग और जिज्ञासा और भी बढ़ गई। लगातार तीन वर्ष तक ये बिना वेतन के कार्य करते रहे। इस कारण इन्हें कई परेशानियों का सामना करना पड़ा, लेकिन ये झुके नहीं। अंत में अंग्रेज सरकार झुक गई और इन्हें अंग्रेजों के समान वेतन दिया गया। जगदीश चंद्र ने पहली खोज सन एक हज़ार आठ सौ।
में की थी। तब इन्होंने बेतार के तार से संकेत भेजने में सफलता प्राप्त की। एक मोटी दीवार को पार करते हुए ये तरंगें 75 फुट दूर तक गईं, जिससे वहां रखी घंटी बज उठी। इन तरंगों को भेजने के लिए उन्होंने स्वयं यंत्र बनाए थे। जगदीश चंद्र ने सबसे महत्वपूर्ण खोज पेड़ पौधों के बारे में की। विश्व में सबसे पहले उन्होंने ही पता लगाया था कि पेड़ पौधों में प्राण होते हैं। जगदीश चंद्र बसु पूरे विश्व में प्रसिद्ध हो गए। उन्हें भाषण देने के लिए दूसरे देशों में बुलाया जाने लगा। पेरिस में स्वामी विवेकानंद ने भी उनका भाषण सुना। उन्होंने डॉ बसु को गले लगा लिया और बोले, तुम भारत के वीरपुत्र हो। जगदीश चंद्र बसु देशप्रेमी भी थे। उन्हें विदेश में नौकरी करने के कई निमंत्रण मिले थे। उन्होंने विनम्रता से इनकार कर दिया। प्रेसिडेंसी कॉलेज से अवकाश मिलने पर उन्होंने बसु विज्ञान मंदिर की स्थापना की। वे चाहते थे कि उच्च शिक्षा के लिए भारतीयों को विदेश न जाना पड़े। सन 1937 में इस महान वैज्ञानिक का देहांत हो गया। उन्होंने पूरे देश का गौरव बढ़ाया। पूरा विश्व उन्हें उनकी खोजों के लिए याद रखेगा।